हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CPCT exam जो है वो अब नेक्स्ट कब होने वाला है, क्योंकि अभी हाल फिलहाल में आपने देखा होगा कि इसका जो पेपर है वो अभी हो चुका है चौदह मई चौदह मई और पंद्रह मई को। चौदह मई पंद्रह मई के एग्ज़ाम होने के बाद आप सभी ने अपना अपना हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग का जो है स्कोर वहाँ पर तुरंत ही देख लिया होगा। हिंदी और हिंदी और इंग्लिश में टाइप टाइपिंग स्कोर भी देख लिया होगा और साथ ही साथ आपने अपने मार्क्स भी देख लिए होंगे कि क्या मार्क्स रहे हैं आपके, ये जो स्कोर होता है पेपर में उसमें आपके क्या मार्क्स रहे हैं, तो वो सारी चीज़ आप यहाँ पर देख चुके होंगे। अभी हम बात कर रहे हैं कि क्या आप यदि टाइपिंग में फ़ेल हो गए हैं या फिर आप पेपर में एग्ज़ाम जो है पेपर वाले एग्ज़ाम पोर्शन में फ़ेल हो गए हैं तो आप क्या आगे इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे? मतलब ग्रुप फोर जो ग्रुप फोर आने वाला एग्ज़ाम है उसमें CPCT आप जानते ही होंगे कि असिस्टेंट ग्रेड थ्री एग्ज़ाम के लिए आप सभी जानते हैं, चाहे वो steno हो असिस्टेंट ग्रेड थ्री हो, उन सभी के लिए CPCT एक मैंडेटरी है, मैंडेटरी एग्ज़ाम है, उसको पास करना बहुत ज़रूरी है। तभी आप जा कर के अपने डिप्लोमा जो है और अपनी जो नॉर्मल ग्रेजुएशन या अपना ट्वेल्थ ट्वेल्थ बेस के साथ जो आपका डिप्लोमा लगता है B C A P G D C, उसके साथ साथ आपको CPCT exam पास होना बहुत ज़रूरी है। तो आने वाला एक जो CPCT का नेक्स्ट एग्ज़ाम है वो कब होगा, तो आइए हम आपको वही दिखा देते हैं कि आने वाला नेक्स्ट एग्ज़ाम कब होगा, क्योंकि सितंबर में ग्रुप फोर का एग्ज़ाम है, उसके पहले क्या कोई CPCT का एग्ज़ाम होगा और क्या आप उसको पास करके अपना एक दावा पेश कर पाएंगे ग्रुप फोर एग्ज़ाम के लिए असिस्टेंट ग्रेड थ्री पद के लिए। तो आइए उसी को देख रहे हैं हम यहाँ पे। तो दोस्तों हम आपको बता दें यहाँ पर जो टेंटेटिव exam calendar पहले से ही डाल दिया डाल दिया गया था जो CPCT है उसके द्वारा, जो मैप IT है उनके द्वारा CPCT के लिए। तो यहाँ पर हम आपको बता दें दो हज़ार बाईस तेईस के लिए पहले जो डला हुआ एग्जाम तो मई में जो था चौदह मई चौदह मई पंद्रह मई सोलह मई, सोलह मई को तो हुआ नहीं, तो चौदह मई पंद्रह मई को एग्जाम था। अब जो नेक्स्ट शेड्यूल करके रखा है पहले से वो है जुलाई में, जुलाई उनतीस को लेकर तीस जुलाई और इकतीस जुलाई। तो यहाँ ये जो डेट है ये पहले से ही मेंशन कर रखी है। इसका मतलब ये है कि जो जो एग्जाम है CPCT का नेक्स्ट होने वाला है वो आपको जुलाई में देखने को मिलने वाला है। जुलाई में आप जो भी कैंडिडेट, अभी आपके पास पूरा का पूरा जून है, अभी जो भी पेपर में आप फेल हो गए तो आप पेपर की अच्छे से तैयारी कीजिए। बावन नंबर कंप्यूटर का आप उसको बहुत तरीके से पढ़िए। कहाँ से पढ़ना है आपको, परीक्षा मंथन की बुक है, परीक्षा मंथन की बुक है। साथ ही साथ आपको प्रीवियस ईयर इसी के जो CPCT के प्रीवियस ईयर के पेपर है ना, जो इसी में डले हुए हैं, मैं वेबसाइट पे आपको बता दूंगा कहाँ मिलेंगे, वहाँ से आपको हर बार के डाउनलोड कर करके उन्हीं में से आपको चार पाँच क्वेश्चन उन्हीं से मिल जाएंगे आपको। साथ ही साथ आपको वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट की जो प्रॉपर्टी से रिलेटेड क्वेश्चन है, शॉर्टकट से रिलेटेड क्वेश्चन है, सॉफ्टवेयर से रिलेटेड रिलेटेड क्वेश्चन है और जो आपकी नेटवर्किंग से संबंधित क्वेश्चन है वो आपको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। परीक्षा मंथन की बुक अच्छी बुक है, आप वहाँ से परचेज कर सकते हैं। इसके अलावा जो भी प्रीवियस ईयर की बुक आपकी मिलती है, ठीक है, कहीं के टीओ के लिए एग्जाम के लिए, तो वो भी आप पढ़, पढ़ सकते हैं हाई लेवल के लिए। बाकी नॉर्मल बाकी छः छः नंबर का आपको मैथ्स, जीके और रीजनिंग रहता है, पाँच का आपका पैसा जाता है, वो आप आराम से कर पाएंगे। इस तरीके से आप जो है जो अड़तीस नंबर का जो दायरा है वो प्राप्त कर पाएंगे, अड़तीस नंबर का, ठीक है, पचहत्तर में से पचहत्तर में से आपको अड़तीस ही लाना पड़ता है। और हिंदी और इंग्लिश की टाइपिंग को आपको जानते ही कहाँ से करना है, हिंदी इंग्लिश की टाइपिंग आप इंडिया टाइपिंग डॉट कॉम से कर सकते हैं।
इंडिया टाइपिंग डॉट कॉम से रेमिंगटन गेल पे आप कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। इंडिया टाइपिंग डॉट कॉम से आप हिंदी रेमिंगटन गेल कर सकते हैं। साथ ही साथ आप बाबा टाइपिंग करके भी एक जो ऑनलाइन टाइपिंग है वहाँ से भी आप उसको कर सकते हैं, आप यदि चाहें तो, ठीक है। और यही इंग्लिश में भी आप वहीं से जाकर कर सकते हैं, इंग्लिश में भी सेम चीज़ है, आप वहीं से कर सकते हैं। तो जुलाई में मैं आपका है, और जुलाई में यदि आपका एग्ज़ाम है तो उसके पहले आपके पास एक मौका रहेगा, क्योंकि जुलाई में एग्ज़ाम हो जाएगा, आपको थोड़ा दस पंद्रह पंद्रह दिन के अंदर आपको जो रिजल्ट मिल जाएगा, इसका रिजल्ट भी आने वाला है। उसके बाद आपको सितंबर में जो एग्ज़ाम होना है ना, तो सितंबर का नोटिफिकेशन जो जो आने वाला है वो आ, आ जाएगा आपका अगस्त में, ठीक है। तो आपका वही दायरा रहेगा। यदि इसका एग्ज़ाम का रिजल्ट पहले आ जाता है तो आप उसमें एप्लीकेबल रहेंगे उस एग्ज़ाम के लिए, ग्रुप फोर के लिए पर्टिकुलर, तो आप अपनी दावेदारी पेश कर सकते हैं ग्रुप फोर एग्ज़ाम के लिए। सो, ये वीडियो मैंने आपको यही इन्फॉर्मेशन देने के लिए बताया था कि अभी आपके पास एक मौका और है, आप पूरी जान लगा दीजिए उस जो CPCT के एग्ज़ाम हो, हिंदी इंग्लिश दोनों को ही निकालने के लिए। हिंदी निकली है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप अप्लाई कर पाएंगे। कुछ पोस्टों के लिए यदि हिंदी इंग्लिश निकलती है तो दोनों ही पोस्ट, कुछ पोस्ट आती हैं जैसे फॉरेस्ट में कुछ होती है असिस्टेंट ग्रेड थ्री वाली, आ, कुछ होती है विधि एवं विधायी विभाग करके होता है उसमें ग्रुप फोर के अंतर्गत, जिसमें ए पी डी ओ करके आता है, असिस्टेंट ग्रेड थ्री करके आता है, हिंदी इंग्लिश दोनों ही मांगते हैं। सतपुड़ा भवन में भी हिंदी इंग्लिश दोनों ही मांगते हैं। बाकी सब में इस कंप्यूटर साथ हिंदी टाइप पास है तो टाइपिंग पास है तो आप उसको अप्लाई कर पाएंगे। तो ये जानकारी कैसी लगी आप ज़रूर बताएं, इन्फॉर्मेटिव वीडियो है आपके लिए, ठीक है। और हमारे इस वीडियो को शेयर जरूर करें, लाइक जरूर कीजिए, क्योंकि कोई लाइक करता नहीं, देख लेता है इन्फॉर्मेशन को। और ये शेयर करके साथ साथ हमारे चैनल पर आप सब्सक्राइब भी कर लीजिए, शेयर करने के साथ सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आप हमारे इस द्वारा दी गई लेटेस्ट जानकारी प्राप्त कर पाएँ। So thanks for watching this video, thank you.